हेलो दोस्तों, यूनिक ऑनलाइन में आप लोगों का स्वागत है। चलिए आज हम बताते हैं आप लोगों को o level के प्रैक्टिकल के बारे में। क्या बताते हैं? o level के प्रैक्टिकल के बारे में। इसके पहले जो क्लास चली थी अगली क्लास, उसमें भी हम बताए थे o level के प्रैक्टिकल के बारे में, और इसमें भी हम बताएंगे o level के प्रैक्टिकल के बारे में। ठीक है, चलिए देखते हैं कि क्वेश्चन क्या पूछता है o level में। ठीक, देखिए ये आपका क्वेश्चन रहा। अगली बार अभी ये क्वेश्चन आपका पूछा गया, ये हमारा nielit द्वारा क्वेश्चन आया हुआ है। ठीक है, nielit द्वारा क्वेश्चन है ये, जो कि अगली बार हमारा क्या हुआ था, पूछा गया था। ठीक है, चलिए देखिए इसमें क्या करना है। इन स्प्रेडशीट, मतलब इसको क्या करना है, स्प्रेडशीट में एक डाटा तैयार करना है। जैसे इसमें दिया employee name, basic pay, DA, HRA, gross, insurance, ठीक, PF, net salary, ये सब अभी हम करके दिखाने वाले हैं आप लोगों को कि कैसे कैसे क्या होता है। ठीक है, अब इसमें ऑप्शन वाइज देखिए क्या दिया। पहला, calculate DA 80%, basic pay and HRA 10% of basic pay plus DA। ठीक, अगला क्वेश्चन पूछा है find out net salary, net salary, ठीक, 10%, ठीक है, और PF कितना बोला, 5%, ठीक ना। अगला क्या क्वेश्चन है, find out the highest and lowest salary of the employee. ठीक, क्या कहा है, फाइंड आउट करना है क्या, हाईएस्ट और लोवेस्ट सैलरी निकालना है। ठीक है, calculate the total insurance collected of the employee. ठीक है, टोटल क्या करना है, कैलकुलेट करना है। ठीक, अप्लाई टू डेसिमल, ठीक है, न्यूमेरिकल वैल्यू। ठीक, देखिए इधर क्या क्या क्वेश्चन पूछा है। पहले हम लोग डीए निकालेंगे, HRA निकालेंगे, ये सब निकालने के बाद हमको क्या करना है, टोटल अमाउंट कितना है, टोटल अमाउंट निकालेंगे। टोटल अमाउंट निकालने के बाद क्या निकालेंगे, हाईएस्ट एम्प्लॉय सैलरी, सबसे ज़्यादा किसकी सैलरी उसको देंगे, लोवेस्ट सैलरी जिसकी सबसे लो रहेगी सैलरी उसकी देंगे, और टोटल इंश्योरेंस कलेक्टेड, टोटल कितना इंश्योरेंस का कलेक्ट हो रहा है वो करेंगे। ठीक है, सबसे पहले देखते हैं ये किस प्रकार से बनाना है, इसमें कैसे क्या करना है। ठीक है, एक एग्जाम्पल के तौर पे देख लेते हैं कैसे ये बनाना है। देखिए यही हमारा है, इसी प्रकार से हमको क्या करना है, ड्रा करना है, बनाना है, कैलकुलेट करना है फिर। ठीक है, सब कुछ इसमें बारी बारी से एकदम धीमी गति से आपको ले चलेंगे, सब एकदम बताएंगे कैसे क्या होता है, डीए क्या होता है, HRA क्या होता है, ग्रास पे क्या होता है, इंश्योरेंस क्या होता है, पीएफ क्या होता है, नेट सैलरी क्या होती है, टोटल कैसे निकलेगा, हाईएस्ट एम्प्लॉय कौन है उनका नाम बताना है, लोवेस्ट एम्प्लॉय कौन है उनका नाम बताना है, फिर टोटल इंश्योरेंस कलेक्टेड जितना टोटल इंश्योरेंस हुआ है उसको लिखना है। ठीक है, सब कुछ हम बताते हैं। चलिए देखिए सबसे पहले उपयोग क्या किया जाता है, कैसे क्या। सबसे पहले इस क्वेश्चन में दिया है इन स्प्रेडशीट, हमको एक किस पे बनाना है, स्प्रेडशीट पे बनाना है। या तो आप कल्क ले लीजिए या क्या लीजिए <clears throat> या कल्क लीजिए या एक्सेल लीजिए, दोनों में से एक चीज कोई ले सकते हैं। चलिए तो हम लेते हैं क्या, एक्सेल। चलिए एक्सेल ले लेते हैं। ठीक है, एक्सेल ले लिए। एक्सेल लेने का तरीका क्या है ये भी जान लेते हैं। सबसे पहले स्टार्ट मेनू को क्लिक करेंगे, मतलब विंडो की को। ठीक, उसके बाद यहाँ पे क्या टाइप करेंगे, एक्सेल EX। जब दो ही अक्षर डालेंगे EX, ठीक है, तो क्या हो जाएगा हमारा एक्सेल आ जाएगा। देखिए EX डालें तो देखिए माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस एक्सेल 2007 आ जाएगा। इस पर क्लिक करेंगे और क्या होगा, ये ओपन हो जाएगा। ठीक है, इतना तो सब लोग कर लेंगे। आगे देखते हैं इसके बाद क्या करना है। ये देखिए <clears throat> ठीक, जो हमारी डाटा दिया गया है, ये देखिए जो डाटा है इसी प्रकार उसमें डाटा को क्या करना है, बनाना है। चलिए एकदम उसी प्रकार हम क्या करते हैं, डाटा को क्रिएट करते हैं, बनाते हैं। ठीक है, डाटा को क्रिएट किया जाए, जैसे इसमें डाटा दिया है वही डाटा इसमें भी क्रिएट करते हैं। चलिए पहले थोड़ा छोटा कर दें, ठीक, इसको भी छोटा कर लेते हैं, ठीक है, और इसको इधर रखते हैं। इसी में से देख देख के हम डाटा को क्या करेंगे, क्रिएट करेंगे। ठीक, चलिए देखिए इधर इनको थोड़ा सा और अप कर देते हैं। ठीक, अब क्या पहले दिया है, पहले में दिया है एम्प्लॉय नेम। क्या दिया है, एम्प्लॉय नेम। <clears throat> लिखिए EMP employee name. ठीक, पहले में हमको क्या लिखना है, एम्प्लॉय का नाम लिखना है। दूसरा क्या है, बेसिक पे है, बी बेसिक पे। ठीक, तीसरा क्या कह रहा है, डीए। क्या, DA। ठीक है, तीसरे में क्या होता है, डीए। डीए का मतलब होता है महंगाई भत्ता। डीए का मतलब महंगाई भत्ता होता है। ठीक, उसके बाद HRA क्या है,
HRA
HRA होता है, ठीक है। HRA का मतलब क्या होता है, ठीक, हाउस रेंट अलाउ, ठीक है। क्या होता है HRA का full form? House rent allow, ठीक है, रहने का रूम, ठीक है। उसके बाद देखिए आगे ग्रॉस पे है, क्या है? Gross pay, GROSS gross PAY pay, ठीक। इंश्योरेंस, इंश्योरेंस, उसके बाद PF, इसके बाद PF के बाद क्या है? नेट सैलरी है, क्या है? Net salary, net SALARY salary, ठीक। क्या दिया है? नेट सैलरी, इतना हो जाएगा। थोड़ा ये देखिए एम्प्लॉय नेम छुप गया है, इसको सही करिए, सही हो गया। अब थोड़ा इनको सेलेक्ट कर दीजिए, शिफ्ट द्वारा क्या करिए, सेलेक्ट करिए। सेलेक्ट करने के बाद बोल्ड कर दीजिए, ठीक। कलर लगा दीजिए अच्छा, कोई हाईलाइट कलर कर दीजिए, ठीक है। सब लोग इतना कर लेंगे, ठीक, इतना कर लेंगे सब लोग। देखिए इसको साइज को थोड़ा नज़दीक सब कर लेते हैं, देखिए, ठीक, इतना सब लोग कर लेंगे। इसको करने के बाद अब देखिए क्या इसमें दिया है, क्या क्या नेम दिया है कि अनिल जो है, अनिल कुमार है, ठीक। चलिए लिखते हैं अनिल कुमार को, अनिल कुमार, ठीक। दूसरा क्या दिया है? सुनीता देवी, सुनीता देवी, ठीक। तीसरा दिया है रोजी शर्मा, क्या? रोजी, रोजी शर्मा, ठीक। फरीदा खान, फरीदा खान, ठीक, गुनीता देवी, गुनीता देवी, ठीक है। अब बेसिक पे पूछ रहा है, जितना इनका बेसिक पे है हम वो क्या करेंगे, बेसिक पे डाल देंगे इनमें से देख के। एकदम इसी के तरीके से आपका प्रैक्टिकल में अगर आ जाएगा, जो डाटा रहेगा उसी डाटा के हिसाब से बनाइएगा, अपने से नहीं बनाना है। जो डाटा दिया रहेगा उसी के डाटा के देख के बनाना रहेगा, वही डाटा को देख के बना दीजिएगा, ठीक। ठीक, अब नीचे क्या दिया है, टोटल अमाउंट। क्या दिया है, टोटल अमाउंट। क्या है, टोटल अमाउंट है, ठीक। और ठीक, हाईएस्ट अब बोल रहा, हाईएस्ट एम्प्लॉय समझ लीजिएगा, एम्प्लॉय ज़्यादा बड़ा हो जाएगा, सैलरी, ठीक, सैलरी हो जाएगा। उसके बाद लोवेस्ट एम्प्लॉय सैलरी, ठीक है। अब आखिरी में सबसे क्या बोला है, टोटल इंश्योरेंस। क्या, टोटल इंश्योरेंस मतलब पूरा जितना इनका इंश्योरेंस का है टोटल बताना है कितना इंश्योरेंस लग रहा है सब पे। इंश्योरेंस कलेक्टेड CO लिख दीजिए, ठीक। इतना चीज आपको फॉर्मेट देख देख के क्या करना है, बनाना है, ठीक है, सब बनाना है। इसको थोड़ा सा क्या करिए, सेलेक्ट करिए पहले शिफ्ट द्वारा, और इसको भी बोल्ड कर दीजिए, ठीक, कलर लगा दीजिए रेड, ठीक, हो जाएगा। इतना सब लोग फॉर्मेट डाटा बना लेंगे। एक डाटा क्रिएट करिएगा, लेकिन क्रिएट करिएगा जो पेपर में रहेगा, दिया रहेगा, उसी से देख देख के क्रिएट करिएगा, अपने से नहीं करना है, ठीक है। चलिए अब निकालना क्या है, डीए, ठीक है। डीए क्या बोला इसमें, डीए निकालना है क्या, 80%।
ठीक, कितना बोला है, 80% डीए निकालना है। सबसे पहले हम क्या करेंगे, डीए निकालेंगे। देखिए जिस तरह इसमें निकला एकदम इसी तरीके का क्या करना हमको इसमें भी निकालना है, जो हम एग्जाम्पल तौर पे भी दिखा रहे थे। देखिए एकदम इसी तरीके का इसमें भी निकला डीए। ठीक है, देखिए एग्जाम्पल पे देखिए डीए है, डीए कितना निकालना है, 80% निकालना है ना। चलिए इधर चलते हैं, डीए कितना बोला है क्वेश्चन में, 80%। क्या बोला है, 80%। ठीक, डीए कितना हो गया, 80%। ठीक, एचआरए कितना का है उसमें क्वेश्चन में देखिए, एचआरए कितना बोला है, 10%। ठीक है, तो यहाँ क्या करिए, एचआरए कितना करिए, 10% लगाइए। ठीक है, एचआरए कितना करना हमको, 10%। ठीक, देखते रहिएगा ध्यान से, एचआरए 10%। ठीक, देखिए एचआरए 10 हो गया। इंश्योरेंस 10% देना है, इंश्योरेंस भी कितना देना था, 10% देना है ना, इंश्योरेंस भी 10% देना है। ठीक, कितना देना है, 10% देना है। पीएफ कितना देना था, देखिए क्वेश्चन में क्या दिया है, पीएफ 5%। ठीक है, प्लेस वैल्यू कितना देना है, 5% देना है। ठीक, कितना, 5%। ठीक है, हो गया सब में। इसी प्रकार से हम क्या करेंगे, निकाल लेंगे कि नहीं निकाल लेंगे सबका। ठीक, निकाल लेंगे। चलिए देखते हैं, नहीं निकाल पाइएगा तो दोबारा कमेंट करिएगा, दोबारा बताएंगे निकालने के लिए। चलिए देखिए उसके बाद अब क्या करना है, अब निकालना क्या है, 10% निकालना है। तो क्या करेंगे, देखिए कैसे निकला इसमें है। ठीक, क्या करना है हमको, सेलेक्ट करना है किसको, बेसिक पे को इंटू 80%। ठीक है, इंटू 80%, तो क्या निकल जाएगा हमारा महंगाई भत्ता 80% के हिसाब से अनिल का निकल जाएगा। ठीक है, चलिए अब इसी प्रकार से हम इसमें लगाते हैं फार्मूला। देखिए इक्वल टू इंटू, ठीक, और क्या, 80%। ठीक, इंटर कर दीजिए, तो कितना आया, 6800 रुपया इनका क्या लगेगा, महंगाई भत्ता है। ठीक है, तो देखिए इसमें भी डीए कितना आ रहा है, 6800। ठीक, उसी प्रकार दूसरा निकालना है तो एकदम उसी तरीके का दूसरा भी हम क्या करेंगे, निकालेंगे। कैसे निकालेंगे ये जानते हैं। ठीक है, दो चार देख लेते हैं। इक्वल टू सेलेक्ट इंटू, ठीक, इंटू क्या 80%, क्या 80%, शिफ्ट द्वारा हम परसेंट लगाएंगे और इंटर कर देंगे। ठीक है, क्या हुआ, निकल जाएगा। ठीक, इसमें देखिए दूसरा है, इसमें दूसरा आ रहा है। ठीक है, उसके बाद अब क्या, अगला भी इसी प्रकार से निकालेंगे, इक्वल टू लिखेंगे और क्या सेलेक्ट करेंगे, सेलेक्ट करने के बाद इंटू लगाएंगे, इंटू करने के बाद 80% इंटर। ठीक, ऐसे ऐसे क्या करेंगे, सबको हम निकाल लेंगे। ठीक है, इसी प्रकार से हम सबको क्या करेंगे, निकाल लेंगे। ठीक है, इसी प्रकार इसको भी निकालिए, इक्वल टू शिफ्ट द्वारा इंटू, शिफ्ट से इंटू का लगेगा। ठीक, या तो अगर शिफ्ट से नहीं लगेगा तो डायरेक्ट लगता है इंटू का। इंटू का मतलब स्टार वाला रहेगा कीबोर्ड में, इंटू नहीं दिया रहता है। ठीक है, इंटू 80%। ठीक, एक और बचा, इसको भी निकाल लीजिए, इक्वल टू क्या, equal to basic pay into, ठीक, 80%। क्या हुआ, हमारा निकल जाएगा इसी प्रकार। ठीक है, डीए निकल जाएगा सबका। <coughs> चलिए अब हमको देखना है HRA, क्या देखना है, HRA। उसी प्रकार से हम क्या करेंगे, HRA भी निकालेंगे। देखिए उसी प्रकार से निकला, इंटू ही लगा के HRA भी निकालेंगे हम। ठीक, चलिए HRA निकालते हैं कैसे, इक्वल टू करते हैं और क्या करेंगे, इनको सेलेक्ट इंटू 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 के बाद क्या करेंगे बताइए, इंटू के बाद 10%, 10%, ठीक है, 10% इंटर। तो कितना लग रहा है, 850 रुपया क्या लग रहा है रहने का सुविधा, 850 रुपया लगेगा इनका। ठीक है, उसी प्रकार इसमें देखते हैं, equal to select basic pay, ठीक, उसके बाद select basic pay into into, ठीक, 10% 10% इंटर। ठीक है, हो जाएगा। देखिए इसी प्रकार हमको क्या करना है, सबका क्या करना रहेगा, निकालना रहेगा। ठीक, निकल जाएगा कि नहीं निकलेगा ये बताइए, बोलिए, कमेंट करिए कि निकल जाएगा कि नहीं निकलेगा।
कमेंट करके बताइए हमको निकलेगा कि नहीं। ठीक, चलिए नहीं भी निकलेगा तब भी हम ये दो तीन और है बता देते हैं, सबका एक एक करके बताएंगे, नहीं भूल जाएंगे आप लोग खुद, हमको पूरा विश्वास है। चलिए इक्वल टू, ठीक, इक्वल टू बेसिक पे इंटू, ठीक, इंटू 10%, 10% और उसके बाद परसेंटेज क्या लगाना है, उसके बाद परसेंटेज इंटर। ठीक, चलिए इसके बाद इक्वल टू दोबारा वही चीज करना है, बेसिक पे इंटू कितना परसेंट, 10%, क्या 10% हो गया। चलिए 10% लगा दीजिए, इंटर कर दीजिए। वही चीज इसमें भी इक्वल टू बेसिक पे, ठीक, बेसिक पे इंटू 10% इंटर हो जाएगा सबका। HRA भी हो जाएगा कि नहीं होगा ये बताइए, HRA सबका हो जाएगा ना। चलिए अब निकालना क्या है, ग्रॉस पे क्या निकालना है, क्या निकालना है, सबका हो जाएगा कि नहीं ये बताइए, कमेंट करिए जल्दी जल्दी कि सबका होगा कि नहीं होगा, बताइए, हो जाएगा ना। चलिए अब हमको क्या निकालना है, ग्रॉस पे निकालना है। चलिए देखिए ग्रॉस पे कैसे निकलता है, एग्जाम्पल वाले में देखते हैं। किसको किसको सेलेक्ट करना है, हमको सम करना है, सबको सम करके हम देखेंगे कि हमारा कितना लग जाएगा टोटल। ठीक है, तो क्या करेंगे हम सम करते हैं। चलिए इक्वल टू, ठीक, इक्वल टू, ठीक, सम, इक्वल टू सम, ये फार्मूला हमने एक बार और आप लोगों को बता दिए, कामा DA कामा HRA enter. तो क्या करेगा, तीनों को हमारा जोड़ के क्या करेगा, बता देगा, तीनों को क्या करेगा, जोड़ देगा कि इतना हमारा टोटल ग्रॉस पे लगेगा। ठीक, इसके बाद अगला equal to sum, equal to sum open bracket, इनको भी वही तरीका करिए, कामा लगाते जाइए, DA कामा HRA enter. ठीक, दोबारा वही equal to sum open bracket basic pay comma DA comma HRA enter, वही तरीका दूसरा। ठीक, equal to sum open bracket basic pay comma DA comma HRA enter. ठीक, उसी प्रकार इसमें भी करेंगे इक्वल टू इक्वल टू क्या करेंगे, सम ओपन ब्रैकेट, इनको सिलेक्ट कामा, इसको सिलेक्ट करिए कामा, इसको सिलेक्ट करिए और इंटर कर दीजिए। ठीक हो जाएगा इतना। बोलिए, कमेंट करिए, फटाफट कमेंट करिए, होगा कि नहीं होगा, निकल जाएगा ग्रॉस पे। चलिए इसके बाद हमको क्या निकालने को बोल रहा है, इंश्योरेंस। क्या इंश्योरेंस, कैसे इंश्योरेंस निकलता है ये भी देखते हैं। इंश्योरेंस निकालने के लिए हमको ग्रॉस पे और किसको इंटू 10% बटा 100। ठीक है, कैसे निकलेगा चलिए देखते हैं हमारा कैसे निकलता है। ठीक, इक्वल टू किसको, ग्रॉस पे, ठीक, और इंटू क्या, इंटू 10%। कितना परसेंट निकालना है हमको, 10% बटे क्या, बटे, ठीक, बटे में कितना 100 कर देना है। कितना कर देना है, 100। इंटर कर देंगे तो हमारा क्या आ जाएगा, ये इनका इंश्योरेंस का कितना लगेगा, 1615 रुपया। ठीक है, 1615 मतलब 1615 रुपया इनका लगेगा। उसी प्रकार दूसरा भी निकालेंगे, इक्वल टू और क्या करेंगे, ग्रॉस पे इंटू क्या, इंटू करने के बाद कितना परसेंट लग रहा है, 10%। वहां पे अगर ज्यादा रहेगा 15 रहेगा, 20 रहेगा, जितना परसेंट रहेगा उतना परसेंट हम यहाँ पे लिखेंगे और बटे का लगाएंगे और क्या लगाएंगे, 100। क्या लिखेंगे, 100 लिखेंगे और क्या कर देंगे, इंटर। ठीक है, इसी प्रकार हमारा निकल जाएगा कि नहीं निकल जाएगा। ठीक, ऐसे दूसरा तीसरा भी निकलेगा, इक्वल टू। ठीक, इक्वल टू करने के बाद क्या करेंगे हम, सेलेक्ट करेंगे ग्रॉस पे और क्या बोलिए, उसके बाद इंटू 10% बटे 100 इंटर कर देंगे, ये भी निकल जाएगा। इसके बाद अगला भी इसी प्रकार ऐसे ऐसे क्या करना है, ऐसे ऐसे जितना रहेगा करते जाइएगा। देख लीजिए ये भी कैसे निकलेगा, इंटू 10% बटे 100। ठीक है, ऐसे इसमें भी निकलेगा, इक्वल टू ग्रॉस पे 10% ग्रॉस पे इंटू 10% बटे 100। ठीक, निकल जाएगा सबका। ठीक है, अब क्या करना हमको, दो और बचा, क्या क्या बचा है हमारा, बचा है एक क्या, पीएफ बचा है। चलिए एग्जाम्पल वाले देखते हैं पीएफ कैसे निकलता है। तो पीएफ कैसे निकलेगा, हमारा बेसिक पे और कितना परसेंट, 5%। ठीक, चलिए निकालिए, equal to basic pay into equal to basic pay into कितना परसेंट है, 5% है, 5% और क्या परसेंटेज लगाना है, परसेंटेज इंटर कर दीजिए। पीएफ कितना आ रहा है, 425 रुपये इनका आएगा। ठीक है, उसी प्रकार हम क्या करेंगे, दूसरा भी इसी प्रकार क्या करना है हमको निकालना है, कौन सा, दूसरा वाला भी। चलिए दूसरा वाला भी निकालते हैं। इक्वल टू बेसिक पे इंटू, ठीक, इंटू 5% इंटर। तीसरा भी ऐसे निकालिए, इक्वल टू बेसिक पे, ठीक, इंटू, ठीक, इंटू 5%। ऐसे तीसरा भी चौथा भी निकाल लीजिए, इक्वल टू करके देखिए, इक्वल टू एक एक इसीलिए बता रहे हैं कि पहला अगर नहीं समझ में आएगा तो दूसरा तो आ जाएगा, ठीक है। बेसिक पे इंटू इंटू, ठीक, इंटू करने के बाद क्या करेंगे हम, कोई बताएगा? इंटू बताइए जल्दी, कमेंट करिए। इंटू करने के बाद 5%, क्या 5% इंटर। उसी प्रकार इसमें करिए इक्वल टू बेसिक पे इंटू क्या 5%, 5% इंटर, ठीक, निकल जाएगा इसी प्रकार सबका, ठीक है। अब क्या करना है देखिए, अब हमको क्या निकालना है, नेट सैलरी निकालना है। क्या निकालना है, नेट सैलरी। नेट सैलरी मतलब पूरा इनका कितना सैलरी खर्चा कितना लग जाएगा। तो इसको निकालने के लिए क्या करेंगे हम, इक्वल टू क्या करेंगे, इक्वल टू और सबको क्या करेंगे हम, प्लस कर देंगे। क्या प्लस करेंगे सबको, देखिए इक्वल टू प्लस करते रहिए सबको, सबको क्या करिए प्लस कर दीजिए। देखिए ठीक, सबको हमको जो भी है, ठीक है। तो देखिए इसमें क्या क्या चीज हम प्लस के ये देखते हैं, थोड़ा इधर आते हैं, ठीक है। बेसिक पे पहले करेंगे, डीए प्लस करेंगे, HRA, gross pay, insurance, PF, ठीक है। इतना चीज प्लस करने के बाद क्या करेंगे, इंटर कर देंगे तो हमारा नेट सैलरी जितनी रहेगी उतना क्या करेगा ये शो कर देगा, ठीक। इसी प्रकार दूसरा देखते हैं, इक्वल टू सेलेक्ट प्लस, इनको select plus, HRA plus, gross pay plus, gross pay plus, insurance plus, PF enter, ठीक। इसी प्रकार दूसरा equal to basic pay plus, DA plus, HRA plus, gross pay plus, insurance plus PF enter. ठीक है, इसी प्रकार अगला क्या करना है हमको, एकदम इसी तरीके से हमको अगला भी करना है। देखिए कैसे करना है, अगला भी करते हैं दूसरा वाला। ठीक है, इक्वल टू क्या करेंगे, प्लस बेसिक पे DA HRA gross pay, ठीक, इंश्योरेंस PF inter. ऐसे ही अगला करते हैं। ठीक है, equal to basic pay DA HRA gross pay insurance और PF inter करते हैं। इसी प्रकार हमारा क्या होगा, पूरा हो जाएगा कि नहीं पूरा होगा। ठीक है, निकाल लेंगे सब लोग इतना। ठीक है, इसको निकालने के बाद अब हमको क्या क्वेश्चन पूछ रहा है, हमारा क्वेश्चन में क्या दिया है। ठीक, तो क्वेश्चन में देखिए क्या दिया है, इतना निकाल लेंगे हम, इतना इतने भी दिया है उसमें भी निकाल लेंगे। ठीक है, अब दिया इसमें कि टोटल अमाउंट क्या होगा, क्या पूछा है, टोटल अमाउंट क्या पूछा है, total amount, highest employee salary, lowest employee salary और टोटल इंश्योरेंस। ठीक है, तो देखिए एग्जाम्पल में कैसे ये निकला है। ठीक, चलिए टोटल निकालना है ना हमको, चलिए टोटल निकालते हैं। हम क्या निकालते हैं, टोटल निकालते हैं। ठीक, देखिए टोटल कैसे निकलता है ये देखते हैं हम। ठीक, देखिए टोटल कैसे निकला है, किसको सेलेक्ट किया है, इक्वल टू सम, और पूरा नेट सैलरी को क्या करना है हमको सेलेक्ट कर देना। क्या करना है, नेट सैलरी को सेलेक्ट कर देना। ठीक, चलिए निकालते हैं हम, क्लिक करते हैं equal to sum, equal to sum open bracket, और क्या करेंगे, पूरा नेट सैलरी को हम सेलेक्ट करके इंटर कर देंगे। ठीक है, टोटल अमाउंट हमारा कितना है, इतना आ जाएगा। ठीक, जितना रहेगा टोटल अमाउंट आ जाएगा। कैसे निकाले हैं, इक्वल टू सम, ठीक, और पूरा सेलेक्ट कर दिए हैं रेंज को। रेंज को सेलेक्ट कैसे किए करते हैं ये भी जान लेते हैं एक बार। इक्वल टू सम तो सब लोग लिख लेंगे, ओपन ब्रैकेट लगा लेंगे और लेफ्ट वाली की को प्रेस करेंगे, मतलब लेफ्ट वाली की को दबाए रहेंगे और क्या करेंगे, स्क्रैच कर दीजिए और इंटर कर दीजिए। ठीक, उसके बाद पूछा हाईएस्ट एम्प्लॉय सैलरी, सबसे ज्यादा किसकी एम्प्लॉय सैलरी है इसको देखना है। तो सबसे ज्यादा किसकी है इसमें से देखिए, सबसे ज्यादा देखिए किसकी हो रही है, गुनीता की। किसकी है, गुनीता। या तो गुनीता लिखिए या तो क्या कर दीजिए, लिख दीजिए 96960 सबसे ज्यादा। और सबसे कम किसकी है, सबसे कम देखना है तो सबसे कम देख लीजिए, सबसे कम किसकी है, सबसे कम अनिल की है। सबसे कम किसकी है, अनिल की है, तो लिख दीजिए ठीक, अब टोटल क्या निकालना, टोटल इंश्योरेंस सबका निकाल देना है। तो क्या करेंगे, इसी प्रकार करेंगे, equal to sum open bracket, और किसको सेलेक्ट करेंगे, टोटल इंश्योरेंस को सेलेक्ट करेंगे और इंटर कर देंगे। <clears throat> ठीक, देखिए क्या किए हैं, इक्वल टू सम और टोटल इंश्योरेंस को क्या किए हैं हम सेलेक्ट कर दिए। सेलेक्ट करने के बाद क्या करना है, हमको इंटर कर देना है। ठीक, सेलेक्ट करने के बाद क्या करना है, इंटर करना है। ठीक, हो जाएगा सबका। इसी प्रकार देखिए हमारा क्या बन गया, एक एम्प्लॉय, एक क्वेश्चन हमारा कंप्लीट हो गया। देखिए क्वेश्चन में भी यही चीज पूछा है, आप लोग क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन में क्या पूछा है, क्वेश्चन में भी देखिए यही चीज पूछा था, 80% क्या डीए देना है, या 4 10% था। ठीक, उसके बाद क्या है, इंश्योरेंस 10% था, पीएफ 10% था, ठीक, पीएफ 5% सॉरी। ठीक है, इसी प्रकार हमारा क्या हुआ, ये क्वेश्चन हमारा कंप्लीट हुआ। और अच्छे से आप लोग प्रैक्टिकल करिए, आशा करते हैं कि हम आप लोगों को अच्छे से सिखा रहे होंगे। अगर कोई भी दिक्कत, कोई भी और भी क्वेश्चन पूछना होगा तो आप कमेंट के द्वारा क्या करिएगा, क्वेश्चन पूछिएगा। Thank you.